दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि धातु और अधातु किसे कहते हैं और धातु और अधातुओं में अंतर किस तरह से लिखा जा सकता है। अगर आप इसके बारे में जानकारी चाहते हैं तो आइए वीडियो में आगे बढ़ें और इस बारे में जानें। मगर उससे पहले कृपया वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, धातु और अधातुओं में अंतर के बारे में जानने से पहले आपको पता होना चाहिए कि धातु और अधातु आखिर होती क्या है। तो आइए इसे अच्छे से समझें और फिर इन दोनों के अंतर के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम धातु की बात करते हैं। तो दोस्तों, धातु को अच्छी तरह से समझने के लिए इसकी परिभाषा को याद करें और यह कुछ ऐसे हैं जो इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनायन बनाते हैं उन तत्वों को धातु कहा जाता है। यानी धातु जो होते हैं वे इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनायन बना लेते हैं और ऐसे जो तत्व होते हैं उन्हें विशेष रूप से धातु कहा जाता है। क्योंकि आपको पता होगा कि धातुओं में एक नहीं बल्कि कई तरह की विशेषताएं होती हैं। अगर इन विशेषताओं की बात करें तो वह कुछ ऐसी है। नंबर एक, चमक। धातुओं में चमक होती है और इसी कारण से आपने देखा होगा कि चांदी जो होती है वह चमकती रहती है, क्योंकि चांदी एक धातु है और इसमें चमक पाई जाती है। नंबर दो, कुचालकता। इन्हें पतला करके चादर में बदला जा सकता है और ऐसा होने वाला तत्व जो होता है उसमें कुचालकता होती है और चांदी को भी पतला किया जा सकता है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि चांदी धातु है। नंबर तीन, धनात्मकता। दोस्तों, धातु जो होती है उसमें धनात्मकता पाई जाती है, जिसके कारण से ही इसे तार में बदला जा सकता है। नंबर चार, अच्छा चालक। दोस्तों, धातु जो होती है वे बिजली और ऊष्मा के अच्छे चालक होते हैं। नंबर पाँच, उच्च घनत्व। धातुओं का घनत्व जो होता है वह भी उच्च होता है। नंबर सिक्स, उच्च गलनांक और क्वथनांक। धातुओं का गलनांक और क्वथनांक की अगर बात करते हैं तो वह भी उच्च होता है। नंबर सेवन, ध्वनि प्रवाह। दोस्तों, जब धातुएं किसी से टकराती हैं तो वे ध्वनि उत्पन्न करती हैं और ये भी धातु की एक प्रकार की विशेषता होती है। इसके अलावा अगर हम धातुओं के उदाहरण की बात करते हैं तो वह कुछ ऐसे हैं जैसे कि लोहा, तांबा, सोना, चांदी आदि सभी ऐसे उदाहरण हैं जो कि धातु के उदाहरण माने जा सकते हैं, या फिर कह सकते हैं कि लोहा, तांबा, सोना, चांदी ये सभी तत्व धातु की श्रेणी के अंदर आते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि अधातु किसे कहते हैं, अधातु की परिभाषा क्या है। आइए इसे अच्छे से समझें। वे तत्व जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर कर ऋणायन बनाते हैं उन्हें अधातु कहा जाता है और इसका मतलब हुआ कि अधातु हमेशा इलेक्ट्रॉन ही ग्रहण करते हैं और फिर ऋणायन बना लेते हैं और वही असल में अधातु होते हैं। अधातु की बात करें तो इसमें कई तरह की विशेषताएं हो सकती हैं, जैसे कि नंबर एक, चमक का अभाव।
अधातु में चमक नहीं होती है। यही कारण है कि आपने देखा होगा कि कार्बन जैसे तत्व में चमक नहीं होती है, क्योंकि यह एक प्रकार की अधातु है। नंबर दो, कुचालकता का अभाव। अधातुओं में कुचालकता का अभाव होता है और इसी कारण से इन्हें पतला करके चादर में नहीं बदला जा सकता है। नंबर तीन, धनात्मकता का अभाव। धातुओं में धनात्मकता का भी अभाव होता है और यही कारण है कि इसे तार में नहीं बदला जा सकता। नंबर चार, खराब चालकता। धातुएं बिजली और ऊष्मा की खराब चालक होती हैं और ये आपको पता होना चाहिए। नंबर पाँच, निम्न घनत्व। धातुओं का अगर हम घनत्व की बात करते हैं तो वह भी निम्न होता है। नंबर छह, निम्न गलनांक और क्वथनांक। अगर हम अधातुओं के गलनांक और क्वथनांक की बात करते हैं तो वह भी निम्न होता है और यह अधातुओं की एक प्रकार की विशेषता है। नंबर सेवन, ध्वनि प्रवाह का अभाव। अधातुएं टकराने पर ध्वनि उत्पन्न नहीं करती है और यह अधातुओं की एक प्रकार की विशेषता मानी जाती है। अगर हम अधातुओं के उदाहरण की बात करें तो वह कुछ ऐसे है जैसे कि कार्बन, सल्फर, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन आदि सभी अधातुओं के उदाहरण हैं। इसके अलावा दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि धातु और अधातुओं में अंतर किस तरह से हो सकता है। यानी धातु और अधातुओं का अगर हम अंतर लिखते हैं तो वह कुछ ऐसे है। हम सबसे पहले हम गुणधर्म यानी विशेषता की बात करें और फिर हम धातु और अधातु की बात करते हैं। हम गुणधर्म की बात करें तो चमक लेते हैं और धातु के अंदर चमक होती है और अधातु के अंदर चमक नहीं पाई जाती। कुचालकता, धातु के अंदर कुचालकता होती है और अधातु के अंदर कुचालकता नहीं होती। धनात्मकता, धातु के अंदर धनात्मकता होती है और अधातु के अंदर धनात्मकता नहीं होती। चालकता, धातु अच्छे चालक होते हैं बिजली और ऊष्मा के, और वहीं पर अधातु जो होते हैं वे खराब चालक होते हैं बिजली और ऊष्मा की। अगर हम बात करते हैं कि घनत्व है तो धातु का घनत्व हमेशा उच्च रहता है और अधातु का घनत्व निम्न रहता है। अगर हम बात करते हैं कि गलनांक और क्वथनांक की, तो धातु का गलनांक और क्वथनांक हमेशा उच्च रहता है और अधातु का गलनांक और क्वथनांक निम्न रहता है। अगर हम बात करते हैं कि ध्वनि प्रवाह की, तो धातु की ध्वनि प्रवाह होती है और अधातुओं की ध्वनि प्रवाह नहीं होती। तो इस तरह से दोस्तों आपने अब जाना कि धातु और अधातु किसे कहते हैं और इन दोनों के बीच में अंतर क्या हो सकता है, इसके बारे में जाना। अगर आपके लिए जानकारी उपयोगी है तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।